रूमी तुम लाख उनके हिसाब से चलो लेकिन वो तुम्हें बख्षने वाली नहीं है बख्षा तो गुनाहों को जाता है, गुनागारों को जाता है, मैंने तो कोई गुना किया ही नहीं है तुम काफी अपसट लग रहे हो, सब ठीक है? नहीं, कुछ नहीं, बस ऐसे आँटी, जो कुछ भी तुम से कह रही थी, मैंने सब सुन लिया है वो तो हमेशा से ही ऐसी है तुम्हें इन सब बातों की आदत नहीं है न, इसलिए परिशान हो रही हो मैंने तो कुछ ऐसा का ही नहीं था बता नहीं, वो क्यों अतना उस्सा हो गई हलाके हां में असल नहीं की थी हां मैं जानती है तुम परिशान मतो और सुनो, खुद को कभी भी अकेला मत समझना है बलके मैं तो ये कहूँगी कि तुम्हें हर बात असल भाई को बतानी चाहिए देखो, मैं अपनी हर बात नभीर को बताती हूँ और वो हमेशा मेरे पीछे खड़े होता है वरना आंटी का बस चलता तो वो कल का क्याब आज ही मुझे निकाल देती नहीं, लेकिन वो असत के उपर तो जॉप कही इतना बोज होता है, इतना काम करते हैं वो मैं ये बातें बताऊंगी तो वो और परेशान हो जाएंगे देखो, रूमी, चुप रहने की बेवकूफी कभी मत करना वरना आंटी तुम्हें निकाल बाहर करेगी लेकिन मैं तो ऐसे कुछ कह रही नहीं नहीं, जो तो मुझे खर से निकालेंगी मैं तो उनके हिसाब से चल रही हूँ रूमी, तुम लाग उनके हिसाब से चलो लेकिन वो तुम्हें बख्षने वाली नहीं है अक्षा तो गुनाहों को जाता है, गुनागारों को जाता है, मैंने तो कोई गुना किया ही नहीं है हसत भाई ने तुमसे पसंद की शादी किया है और वो ये गुना बख्षने वाली नहीं है कभी भी तुम इस घर में अपनी मर्जी से तोड़ी आई हो जो चुप चाप हर बात को परदाश करती रहोगी तुमें कोई भी बात पुरी लगे तो उस पे रियाक्ट करो उन्हें बताओ कि तुमें बुरा लगता है तुम पत्थर की नहीं हो और असर भाई को भी अपनी जिम्मदारियों का एसास होना चाहिए और ये एसास उन्हें तब होगा जब तुम उन्हें ये बात रिलाइज करवाओगी कि तुमें बुरा लगता है कुपको समझो